भाई मारे ना लठ मारे पुलिस वाला ने गलती से आ जाओ आप सारे।
ये जबरदस्ती कर रहे हैं ना, बहन बेटियों को गाली दे रहे हैं और ब्रजभूषण का अभी तक इन्हें कुछ नहीं किया।
ये पुलिस प्रशासन ने बोला कि रात को यहाँ कोई नहीं आ सकता, तो सभी को डिटेन कर रहे हैं।
और पुलिस वाले ने दारू पी के मारा, लाठी मारी इसके।
फोन ले लीजिए इनका, प्लीज फोन ले लीजिए भाई, ये देख लो।
क्या कर दिया? क्या मारी है? सिर में चोट लगी, ठीक हो। उन्होंने बहन की गाली दी मेरे को।
बुधवार देर रात jantar mantar पर वही हुआ जो आजकल हमारे देश में हर विरोध प्रदर्शन के साथ होने लगा है। बुधवार को एक्चुअली दिल्ली में ताबड़तोड़ बारिश हुई। रात तक प्रोटेस्ट साइट में पानी जमने के कारण वहां रेसलर्स ने खटिया मंगवाई, जिससे कि वो कम से कम वहां सो पाए, जैसा कि वो पिछले कई दिनों से कर रहे हैं। लेकिन लगता है दिल्ली पुलिस को यह बात अच्छी नहीं लगी। प्रोटेस्टर्स का आरोप यह है कि देर रात को जब यह खटिया अब अनलोड हो रहा था गाड़ी से, उस समय नशे में, शराब के नशे में धुत दिल्ली पुलिस के कर्मचारी ने उनके साथ मारपीट की और विमेन रेसलर्स के साथ भारी गाली गलौच भी हुई।
सोने की जगह नहीं है हमारे पास। पट्टे लेके आने लगे तो धर्मेंद्र जो भी है वो लेडी, महिला लेडी पुलिसकर्मी नहीं थी, वो खुद धक्के मारने लगे हमें।
बहन बेटियों को गाली दे रहे हैं।
उन्होंने बहन की गाली दी मेरे को।
सोशल मीडिया पर ये क्लिप्स वायरल होने के बाद लोग काफी चौंक गए। आफ्टर ऑल ये तो ना ही जेएनयू के टुकड़े टुकड़े गैंग स्टूडेंट्स थे, ना ही ये शाहीन बाग के एंटी नेशनल थे और ना ही ये खालिस्तानी फार्मर्स थे। लाख कोशिशों के बावजूद रेसलर्स को अभी तक कोई टैग नहीं मिला है, कुछ चिपका नहीं है उन्हें इंसल्ट और ह्यूमिलिएट करने के लिए, तो जनता अभी इन्हें दरकिनार नहीं कर सकती है। साथ ही साथ यह बात छुपाई नहीं छुपती है कि ये जो प्रोटेस्टिंग रेसलर्स हैं ये हमारे देश की आन और शान है, तिरंगे को ऊंचा करने वाले मेडल विनिंग फाइटर्स हैं। आज यही fighters wrestling federation of India के चीफ Brij Bhushan शरण सिंह जी के खिलाफ लड़ाई कर रहे हैं और इनके साथ दंगल फिलहाल तो सरकार पर भारी पड़ रहा है, लेकिन जैसा कि आप इस एपिसोड में देखोगे ये गेम बहुत जल्दी बदल सकता है।
नेता टाइप आधा काम मत करो, सब्सक्राइब के साथ साथ बेल आइकॉन भी दबाओ।
अब देखिए, सरकार बोले तो बोले क्या, करे तो करे क्या है। कल तक कल तक प्रधानमंत्री मोदी जी भी इन्हीं रेसलर्स के लिए तारीफों के पुल बांध रहे थे, घर पर चाय के लिए बुला रहे थे।
और विनेश, ये तो मेरे ही परिवार की है। <laughs> क्या बेटा, बहुत तुम गुस्सा आ गया तुम्हें, अपने आप पर गुस्सा क्यों करती? भारत की बेटी साक्षी ने हिंदुस्तान के तिरंगे झंडे को नई ताकत दी है, नया सम्मान दिया है।
आज उसी मेडल विनिंग तिरंगे को शक्ति देने वाली साक्षी को सड़क पर उतार के रख दिया है, उसी हमारी विनेश को रोने पर मजबूर कर दिया है। और इस सब के बीच मोदी जी बिल्कुल एकदम चुप, क्योंकि भाई सब चंगा सी है। अगर दिल्ली पुलिस के साथ ये एक घटना होती तो मिसअंडरस्टैंडिंग हम समझ सकते थे, लेकिन लगता है कि पुलिस को अब बोला गया है कि ये टू मच डेमोक्रेसी जो jantar mantar पर हो रहा है इसे खत्म करना पड़ेगा। कहीं अन्ना आंदोलन के टाइप कहीं गलती से आग लग जाए तो लेने के देने पड़ जाएंगे, भैया इलेक्शन आने वाला है।
रेसलर्स को तो यहां से लगता है हटाना पड़ेगा, बोरिया बिस्तर समेत। ये देखिए, जब दिल्ली कमीशन ऑफ वुमेन की हेड swati maliwal रेसलर्स से मिलने आई, उनका हालचाल जानने आई, जो कि उनका हक है, कॉन्स्टिट्यूशनल हक है, तो पुलिस ने उनका स्वागत सत्कार इस तरीके से किया।
जाइए मैडम, उधर से पीछे जाइए ना, गमले बन के खड़ी हुई है, लेके चलिए।
ओहो, सो संस्कारी। अब सोचो, ये दिल्ली की कमिश्नर है, आप मानो ना मानो, लेकिन विमेन सेफ्टी इनके अंडर आती है, पुलिस को नोटिस ये जारी करती हैं। अब इनके साथ अगर ये हालत है, सोचो दिल्ली में आम एक औरत, एक लड़की का क्या होगा। अच्छा सोचो मत, देख ही लो, Delhi police versus Delhi university students.
आज हम यहाँ पे वुमेन के साथ सॉलिडारिटी में आए, वुमेन रेसलर्स।
अब बताइए, अगर इतनी कम उम्र में ये लड़कियां विरोध, धरना प्रदर्शन, सवाल पूछना, जवाब मांगना, ये सारी खतरनाक चीजों के बारे में जान ले, इनको समझ ले, अपना हक मान ले, तो सरकार को तो दिक्कत हो जाएगी। तो चाहे प्रोटेस्ट एक छोटा सा ही हो, कुछ लड़कियों का भी हो, लेकिन दिल्ली पुलिस को पूरी ताकत दिखाने की जरूरत है। भैया देश नहीं तो खतरे में आ जाएगा।
यहाँ पर ये ब्रूटली मार रहा है, महिलाओं के साथ मैनहैंडलिंग कर रहा है।
आजकल हमारा देश कुछ ज्यादा ही खतरे में आने लगा है, कांच से बनाए लगता है आजकल हमारा देश, कम से कम हमारे देश की सरकार। देखिए, नफरत का नंगा नाच कर लो तब देश खतरे में नहीं आता, तब देश एकदम सुरक्षित अपने आप को पाता है। लेकिन दो सवाल क्या पूछ लो।
मेरा मुंह से निकल गई, मेरी जबान टूट गई, हाथ
ओए, क्या कर रहा है, क्या कर रहा है?
वैसे jantar mantar पे रिपोर्टर्स के साथ भी काफी बुरा हुआ। वैसे में भी मेन स्ट्रीम मीडिया इस पूरे इंसिडेंट को, इस पूरे प्रोटेस्ट को स्पिन देने में तो ऑलरेडी बिजी है। मेन स्ट्रीम मीडिया यहां इसीलिए वेलकम भी नहीं है, जैसा कि हाल ही में आज तक की श्वेता ने खुद ही देखकर पाया। लेकिन बुधवार रात को दो चार जो जुझारू पत्रकार वहां थे, पुलिस उन पर भी बरसी। ये देखिए, साक्षी जोशी के साथ दिल्ली पुलिस ने कितने प्रोफेशनल तरीके से व्यवहार किया।
तो इन लोगों ने, पुलिस ने मुझे डिटेन कर लिया है बिकॉज इनके हिसाब से जर्नलिस्ट रेसलर्स को कवर नहीं कर सकते हैं। मेरे कपड़े भी फाड़ दिए हैं, मेरी पैंट नीचे से फाड़ दी इन लोगों ने। ये मंदिर मार्ग थाने पे लाकर और फिर बोला कि अब आप जाइए, छोड़ दिया। और ये देखिए, मैं अभी ऐसे पकड़ के जा रही हूँ, ये पूरा फाड़ दिया है। और, अ, मैं कर क्या रही थी, मैं सिर्फ दिखा रही थी कि यहाँ पे पुलिस कितनी डिप्लॉयमेंट है और वो प्रोटेस्ट साइट कहाँ पर है, सिर्फ इतना ही बता रही थी।
आज के न्यू इंडिया में सच दिखाने वालों के साथ यही होता है साक्षी, उनके कपड़े फाड़ दिए जाते हैं। आपको व्हाट्सएप मैसेज मिला नहीं लगता है। दरअसल जनवरी के महीने में ये मेडल विनिंग रेसलर्स ने पहली बार अपनी आवाज पब्लिक में उठाई और बहुत जोखिम का काम था ये, क्योंकि उन्होंने सेक्सुअल हैरेसमेंट और फाइनेंशियल इंप्रोप्राइटीज का आरोप श्री brij bhushan sharan singh जी पर लगाया। प्यार से इन्हें Don भी कहा जाता है, मजाक नहीं कर रहा हूं। अरे भैया, brij Bhushan ji wrestling federation of India के प्रेसिडेंट ही नहीं है, वो इंडियन रेसलिंग के अनऑफिशियल कर्ता धर्ता हैं, वो अनअपोज्ड इलेक्टेड प्रेसिडेंट भी रह चुके हैं, अब तो खैर तीन बार रह चुके हैं, और इनका यूपी में पॉलिटिक्स में भी काफी दबदबा है।
अब जनवरी में हमने एक एपिसोड बनाया था जहां हमने ये बात आपको साफ-साफ बता दी गई थी कि ब्रिजभूषण जी को कुछ होने वाला नहीं है, क्योंकि सरकार के लिए वुमेन्स राइट्स से ज्यादा चुनाव में सीट्स हैं और ब्रिज जी के पास गोंडा क्षेत्र का चुनावी चाबी है। जनवरी के प्रोटेस्ट के बाद सरकार ने रेसलर्स के साथ एक सुलह की कि हम एक कमेटी बनाएंगे, हम इन्वेस्टिगेशन करेंगे, लेकिन उस कमेटी का कुछ हुआ नहीं। वो कमेटी एक जुमला निकली। रेसलर्स फिर से jantar mantar पर पिछले 12 प्लस दिनों से वो लगे हुए हैं और इन्हें सफलता भी मिली कुछ हद तक। Brij Bhushan Sharan Singh जी के ऊपर अब दो एफआईआर दर्ज हो चुकी हैं। एक तो पॉक्सो के तहत है, अंडर एज लड़की के साथ सेक्सुअल असॉल्ट का आरोप है, यह काफी संगीन केस होता है। यह सब तब हुआ जब बात सुप्रीम कोर्ट तक पहुंच गई और यह बात तब वहां सुप्रीम कोर्ट पे डिस्कस हो रही थी कि Don जी ब्रिज जी के पास तो 40 से ज्यादा केसेस ऐसे में लगे हुए हैं, दो चार और केस लग जाए कौन सी बड़ी बात है। लेकिन एफआईआर के बाद भी हमने तुरंत एक और एपिसोड बनाया और हमने आपको यह बताया कि ब्रिजभूषण जी के लिए यह एंड ऑफ द रोड नहीं है, कोई ज्यादा धक्का नहीं है, ये छोटा सा स्पीड ब्रेकर है। बड़े-बड़े डॉन्स के साथ ऐसी छोटी-छोटी एफआईआर होती रहती हैं। ब्रिजभूषण जी जेल में टाइम काट चुके हैं, टाडा के अंदर चार्ज हो चुके हैं, दाऊद के समर्थकों साथियों को पनाह देने का आरोप था, बाद में छूट गए। कोर्ट ने इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसीज को फटकार लगाई कि उन्होंने तो इन्वेस्टिगेशन ही नहीं किया था उस केस का। हो सकता है ऐसा अब भी हो जाए। अब तक आप सोच रहे होंगे कि यार ये DESHBhakt को पक्का 15 लाख रुपए मिल गए हैं, ये तो ब्रिजभूषण जी को इतना आदर क्यों दे रहा है? अरे नहीं भाई, 15 लाख रुपए ना मिलेंगे हमको, तो कभी नहीं मिलेंगे। 15 लाख केसेस मिल सकते हैं, लेकिन आपके 15 लाख दुआएं चाहिए, वो ज्यादा कीमती हैं, वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है। Brij Bhushan Sharan Singh जी को हम इतना आदर इसलिए दे रहे हैं और क्यों कह रहे हैं कि उनके साथ कुछ नहीं होगा, क्योंकि पिछले कुछ सालों से DESHBhakt पर हम कई विरोध प्रदर्शन को कवर करते आए हुए हैं और अक्सर उनका नतीजा क्या होता है हमें मालूम है। कड़वा सच क्या है यह हमने देखा है। अब तो हम आपको फ्लो चार्ट तक दे सकते हैं कि इन प्रोटेस्ट के साथ क्या होता है। स्टेज 1, इग्नोर। ऐसे आपको सैकड़ों एग्जाम्पल मिल जाएंगे, कभी भी jantar mantar चले जाइएगा, ऐसे बहुत सारे प्रोटेस्ट होते हैं जो प्रोटेस्ट करते करते खत्म भी हो जाते हैं। अगर ये बच जाते हैं और लोगों में इंटरेस्ट हो जाता है, लोग दो चार जग जाते हैं, सवाल पूछने लगते हैं, तो स्टेज 2 आता है जहां सरकार कहती है अच्छा आप लोग प्रदर्शन कर रहे हो, चलिए आपको एक लॉलीपॉप देते हैं। इस लॉलीपॉप स्टेज में होता क्या है, एक कमेटी वगैरह बना दिया जाता है। वन रैंक वन पेंशन के साथ भी ऐसा हुआ था, रेसलर्स के साथ जनवरी में भी ऐसा हुआ था, और उसके बाद मामला सुलटा दिया जाता है। अगर मामला नहीं सुलटाया पाया, अगर प्रोटेस्टर्स डटे रहते हैं, तो आप आते हैं स्टेज 3 पे, जहां डिस्क्रेडिट का पूरा फॉर्मूला शुरू होता है। सोशल मीडिया पर, मेन स्ट्रीम मीडिया पर, आप टुकड़े टुकड़े गैंग हो, आप जॉर्ज सोरोस फंडेड हो, आप एंटी नेशनल हो। स्टूडेंट मूवमेंट इन India को इसी तरीके से कुचला गया। जो भी सवाल कोई उठाता है वो अर्बन नक्सल है। एनजीओस को ग्रेजुअली खत्म कर दिया गया कि सारे एनजीओस एंटी नेशनल है।
इस डिसक्रेडिट से अगर आप बच जाते हो तब आप आते हो स्टेज फोर पे, जहां आपका मजाक उड़ाया जाता है, जैसे कि शाहीन बाग के साथ हुआ, जहां डिसक्रेडिट नहीं तो मजाक उड़ाएंगे, हम दादी का मजाक उड़ाएंगे, हम शाहीन बाग को पाकिस्तान बना देंगे। सीएए का क्या हुआ यह तो पता नहीं, लेकिन शाहीन बाग को एक डर्टी वर्ड बना दिया गया। इससे भी अगर आप बच जाते हो, जैसा कि फार्मर एजिटेशन बचा, तब आती है असली लड़ाई, द फाइट सीक्वेंस। 26 जनवरी 2021 में दिल्ली में रकस के बाद, अराजकता के बाद सरकार को लगा कि अब हार्ड एक्शन हम लेंगे, टिकैत को हम इविक्ट करेंगे। तो ये एक हार्ड फाइट तब शुरू होती है और फाइनली आती है स्टेज सिक्स, विन और लॉस। मेरे ख्याल से Farmer Protest सिर्फ एक ऐसा एग्जांपल है जहां वो जीत गए, क्योंकि एक इलेक्टोरल एंगल भी था, यूपी में इलेक्शंस आने वाले थे, तब सरकार ने बैक डाउन किया, वरना बैक डाउन का रिकॉर्ड नियर जीरो है। अगर इसी स्टेज सिस्टम से आप आके तो रेसलर्स को जनवरी में लार्जली इग्नोर किया गया, फिर एक फर्जी कमेटी बनाकर उनको लॉलीपॉप दिया गया एक कमेटी का। पिछले दो हफ्तों में इनको खूब डिस्क्रेडिट करने की भी कोशिश हुई है। sakshi malik पर यह सवाल उठाए गए हैं कि जो बंदा आपको हैरास कर रहा है सेक्सुअली, क्या आप उसे अपनी शादी में बुलाओगे? बोलो, नेशन वांट्स टू नो ये सवाल। तो अब इन व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी के ग्रेजुएट्स को कौन समझाए कि ऑफिशियल आंकड़े ये कहते हैं, सरकार के आंकड़े ये कहते हैं कि 90% प्लस रेप केसेस अपराधी विक्टिम को जानता है हमारे देश में, उसका करीबी होता है, बहुत बार उसका फैमिली मेंबर होता है, और हां बाद में शादी में भी मौजूद होता है। यह हमारे सोसाइटी का एक और घिनौना सच ही है। और कोशिशें अभी भी जारी हैं। लेटेस्ट यह है कि ये पॉलिटिक्स के प्यादे, इनको प्यादे बताया जा रहा है, और रेसलर्स को बार-बार ये क्लैरिफाई करना पड़ रहा है कि ये एक पॉलिटिकल फाइट नहीं है, ये सच के लिए एक लड़ाई है। और अब तो लगता है कि असली लड़ाई भी शुरू हो जाएगी, brutal use of police force. और ये वाला फाइनल स्टेज लड़ना आसान नहीं होगा। किसानों को एक साल लग गया था तीन काले कानून वापस कराने के लिए। रेसलर्स को कितना समय लगेगा एक काले करतूतों वाले इंसान को हटाने के लिए, यह पता नहीं है, गारंटी नहीं है इस बात की। आसान इसलिए भी नहीं होगा क्योंकि Brij Bhushan जी अब लगता है कुश्ती के मोड में आ गए, उन्हें ऊपर से लगता है सिग्नल मिल गया है। अब वो कह रहे हैं कि ना, ये सब टुकड़े टुकड़े गैंग का काम है, मैं नहीं डरूंगा, मैं नहीं हटूंगा। कम से कम कर्नाटका इलेक्शन के रिजल्ट आने तक तो नहीं।
जितने आप कह सकते हैं जैसे टुकड़े टुकड़े गैंग या जो ताकतें शाहीन बाग में सक्रिय थीं, जो ताकतें किसान आंदोलन में सक्रिय थीं, जो हमेशा समय समय पर मोदी जी पर हमला किया करते हैं, पार्टी पर हमला कर किया करते हैं, आज वही सारी ताकतें दिखाई पड़ रही हैं।
उफ, आजकल तो सब कंस्पिरेसी हो जाता है, सिर्फ सरकार ही बेचारी निर्दोष है, बाकी सब उसके एंटी हैं, और लोग ये गुट्टी पी भी जाते हैं। भूषण जी अब तो मर मिटने की बातें कर रहे हैं कि अगर उनके अगेंस्ट एलिगेशन प्रूव हो गया, अरे चाचा सिर्फ रेजिग्नेशन मांगा है, रखो ना तुम अपनी जान अपने पास। jantar mantar में बुधवार की रात जो हुआ वो कुछ ऐसा ही हुआ था ट्वेंटी एट्थ ऑफ जनवरी 2021 में, जब पुलिस ने गाजीपुर बॉर्डर से फार्मर्स को खदेड़ने की कोशिश की थी। हुआ यह था कि रिपब्लिक डे पर tractor rally out of control होने के बाद, कैपिटल में अराजकता फैलने के बाद फार्मर्स का सपोर्ट कुछ कम होता देख सरकार ने सोचा लोग कम हो रहे हैं, बेनिफिट ले सकते हैं। लेकिन राकेश टिकैत के आंसुओं ने हजार और ट्रैक्टर खड़े कर दिए दिल्ली में और Farmer Protest को एक नई जान मिली।
bajrang punia ने भी बुधवार रात को एक ऐसी ही अपील की है। यह देख के, यह सोच के कि शायद अब पुलिस पूरा का पूरा प्रोटेस्ट ही कहीं यहाँ बंद ना कर दे।
ये पुलिस प्रशासन का हाल है। आप सभी जितने भी सभी सभी ट्रैक्टर लेके जितने भी भाई हैं दिल्ली पहुंचे।
तो क्या और लोग शामिल होंगे इस प्रोटेस्ट में, या सरकार इस प्रोटेस्ट को डिस्क्रेडिट करने में सफल हो जाएगी? क्या जनता इस प्रोटेस्ट का समर्थन करेगी? यह देखना जरूरी सिर्फ इसलिए नहीं है कि बृजभूषण जी को सही तरीके से इन्वेस्टिगेट किया जाए, बल्कि इसलिए भी कि क्या हमारे देश में अब प्रोटेस्ट अलाउड है, जायज है, लीगल है? क्या दुनिया के सबसे बड़े गणतंत्र में, मदर ऑफ डेमोक्रेसी में, क्या हम शांतिपूर्वक एक विरोध प्रदर्शन कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं? सवाल पूछ सकते हैं या नहीं पूछ सकते? यह बेसिक इस लेवल तक हम आज आ गए हैं। क्योंकि ऑनेस्टली आज सुबह एक ट्वीट किया और बाद में लगा कि यह मजाक नहीं है कि कल अगर सरकार प्रोटेस्ट ही बैन कर दे, मैं आपको गारंटी कर सकता हूँ कि 56% जनता यह कहेगी वाह मास्टर स्ट्रोक है, अच्छा है, प्रोटेस्ट ही खत्म कर दो। सरकार की शायद सबसे बड़ी कामयाबी यही रही है कि जनता में विरोधी पार्टियों और विरोध प्रदर्शन के खिलाफ एक घिन सी मचा दी हो। लेकिन क्या विरोध के बिना डेमोक्रेसी हो सकती है? क्या ऑपोजिशन पार्टीज के बिना डेमोक्रेटिक सिस्टम चल सकती है? क्या सवालों के बिना हम अपने आप को एक गणतंत्र कह भी सकते हैं? आप किसी को भी सपोर्ट कर लो भाई, किसी भी नेता या पार्टी की पूजा कर लो, मैं नहीं जानना चाहता हूँ, लेकिन मैं यह जरूर जानना चाहता हूँ कि क्या jantar mantar में जो हो रहा है क्या यह सही है, हां या ना? अपना रीजन जरा कमेंट सेक्शन में लिख के बताइए। मैं जानना इसलिए चाहता हूँ कि हो सकता है मैं ही गलत हूँ, मैं फालतू में भौंक रहा हूँ। DESHBhakt पर हाल ही में हमने 3 million subscribers on YouTube and 1 million followers on Facebook का आंकड़ा पार किया और इसके लिए DESHBhakt फैमिली को एक बड़ी सी झप्पी और ढेर सारा थैंक्स। ये हमने किया बाय द वे अपनी रीढ़ की हड्डी सीधा रखकर, ये सबसे बड़ी उपलब्धि है। सब्सक्राइबर काउंट के पीछे हम ज्यादा भागते तो नहीं है, लेकिन बड़े बेस का मतलब होता है कि हमारे एपिसोड्स और ज्यादा लोग तक पहुंचेंगे, तो ये अच्छी बात है। वैसे यूट्यूब के आंकड़े तो बताते हैं कि करीबन 50% लोग जो हमें अक्सर देखते हैं वो हमारे सब्सक्राइबर्स नहीं है। तो अगर हमारा काम पसंद आता हो या ना भी आता हो, कंसिडर करिए, थोड़ा सब्सक्राइब करिए और आप मेंबर भी बन सकते हो। आप हमें ज्वाइन कर सकते हो ऑन यूट्यूब या फिर आप patreon dot com slash the deshbhakt पर जाकर एक एनुअल मेंबर भी बन सकते हो। और हां, जहाँ तक सपोर्ट की बात है, हमारे रेसलर्स को जरूर सपोर्ट करिए, मत करिए हमें सपोर्ट, कोई टेंशन नहीं है। हमारे जो छोटे छो-, थोड़े बहुत सपोर्टर्स हैं और जो अल्टीमेट DESHBhakt हैं, हम अपना काम चला लेंगे, लेकिन हमारे रेसलर्स को जरूर सपोर्ट करिए, क्योंकि jantar mantar पर आप जाएँ ना जाएँ, सोशल मीडिया पर क्या हो रहा है उनको ट्रैक करिए, थोड़े सवाल पूछिए अपने फैमिली ग्रुप में, अपने आरडब्ल्यू एसोसिएशन में, कम से कम उनको अपनी दुआओं में रखिए, क्योंकि अब तो सवाल यह आ गया है कि भैया डेमोक्रेटिक प्रोटेस्ट हमारे देश में अलाउड है या नहीं है।
नेता टाइप आधा काम मत करो, सब्सक्राइब के साथ साथ बेल आइकॉन भी दबाओ।